Hello guys, my name is Nitish and welcome to my YouTube channel. So हम लोग हमारे Deep Learning कोर्स में धीरे-धीरे आगे बढ़ रहे हैं और हमने पिछले दो वीडियोस में मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन के बारे में पढ़ाई की। पहले वीडियो में हमने मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन का इंट्यूशन देखा और अभी लास्ट वीडियो में मैंने आपको उसका नोटेशन बताया कि आप किस तरीके से उसके वेट्स और बायसेस को नेम करते हो सो that आगे कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ कि पूरा फ्लो क्या है। हम लोग धीरे-धीरे मूव कर रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ जिसको बुलाया जाता है बैक Propagation. सो बैक Propagation वो एल्गोरिदम है जिसको यूज़ करके आप neural networks को ट्रेन करते हो और ऐसा बोला जाता है कि बैक Propagation समझना थोड़ा डिफिकल्ट है। तो मैंने प्लान किया है कि हम बैक Propagation समझने के पहले चीज़ों को काफ़ी सिंप्लीफाई कर लेंगे। ठीक है, तो जब आप बैक Propagation पढ़ोगे तो वहाँ पे आप रियलाइज़ करोगे कि वहाँ पे दो चीज़ें होती हैं। एक होता है ForwardPropagation. ForwardPropagation क्या होता है कि जहाँ पर आपका डेटा एज इन आपका इनपुट आपके neural network में धीरे-धीरे आगे बढ़ता है थ्रू ईच लेयर। ठीक है, और बैक Propagation होता है जब आप पीछे की साइड आकर के weights को अपडेट करते हो जिसके थ्रू ट्रेनिंग होता है। तो मुझे लगा कि बैक Propagation पढ़ने के पहले एक बार आपको बहुत अच्छे से आइडिया होना चाहिए कि ForwardPropagation कैसे काम करता है। तो इस वीडियो में मैं आपको ForwardPropagation सिखाऊंगा, या फिर आप सिंपल वर्ड्स में बोल सकते हो कि अगर आपके पास एक इनपुट है और अगर आपके neural network में कुछ weights हैं तो आप उन weights को यूज़ करके और इन इनपुट्स को यूज़ करके prediction कैसे करते हो, ये मुझे आपको दिखाना है। और आप देखोगे कि ये पूरी चीज़ कितने ब्यूटीफुली लीनियर अलजेब्रा हैंडल कर लेता है। कितना भी बड़ा आर्किटेक्चर हो, it does not mean at the end आपको सिर्फ डॉट प्रोडक्ट्स करने होते हैं मैट्रिसेस के। तो मुझे बस आपको ये ओवरव्यू वीडियो देना था, तो दैट्स वाई मैंने आज का वीडियो शूट किया है। मैं एक चीज़ और आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। सभी कोर्सेज में आपने नोटिस किया होगा कि जनरली लोग बैक, बैक Propagation पढ़ने के बाद रियल वर्ल्ड डेटा सेट्स की तरफ मूव करते हैं और एग्जाम्पल्स की तरह उसको पढ़ते हैं। बट मैं इस कोर्स में थोड़ा अलग करने वाला हूँ। मैं बैक Propagation के भी पहले आपको केरास लाइब्रेरी यूज़ करके कुछ रियल वर्ल्ड डेटा सेट्स के ऊपर neural network ट्रेन करके दिखाऊंगा। I know हमने अभी ट्रेनिंग नहीं पढ़ा है, बट हमें खुद से तो उसका कोड लिखना भी नहीं है, Keras behind the scenes handle कर देगा। तो मैं बस आपको एक बार पर्सपेक्टिव देना चाहता हूँ कि चीज़ें काम कैसे करती हैं। आप एक बार देख लोगे तो जब आप बैक Propagation पढ़ने जाओगे आपको और बेटर समझ में आएगा, और फिर हम उसके बाद फिर से कुछ प्रोजेक्ट्स करेंगे। सो मेरा प्लान ये है कि आज की वीडियो में we will learn about ForwardPropagation, या फिर आप बोल सकते हो कि एक neural network prediction कैसे करता है, और फिर अगले दो तीन वीडियोस में हम कुछ डेटा सेट्स के ऊपर केरास लाइब्रेरी के साथ काम करेंगे। So that's it for the introduction, let's start the video.
सो गाइस चलो हमें इस वीडियो में सीखना है कि एक न्यूरल नेटवर्क prediction कैसे करता है। सो न्यूरल नेटवर्क एक कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर है जहाँ पे आप कितने भी नोड्स लगा सकते हो, आप कितने भी लेयर्स ऐड कर सकते हो। हमारा गोल रहेगा कि हम इतने कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर से जो prediction निकलता है उसको सिंप्लीफाइड तरीके से सीखें। अच्छी बात यह है कि linear algebra behind the scenes सब कुछ हैंडल कर लेता है, आपको बस उस फ्लो को समझना है। सो स्क्रीन पर अभी आपके एक न्यूरल नेटवर्क है जहाँ पे this is the architecture, there are two hidden layers and one output layers. ठीक है, मेरे पास ये डेटा है, डेटा में मेरे पास चार इनपुट कॉलम्स हैं, C G P A, I Q, tenth के मार्क्स, ट्वेल्थ के मार्क्स, और फिर आउटपुट कॉलम है प्लेस्ड, कि उस बच्चे का Placement हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, अब मेरा मानना है कि कभी भी आप न्यूरल नेटवर्क के साथ अगर काम कर रहे हो तो आपको हमेशा पता होना चाहिए कि total number of trainable parameters कितने हैं। जब बैक प्रोपोगेशन एल्गोरिदम काम करेगा कितने वेट्स और बायसेस की वैल्यू को वो खोजेगा। ठीक है, बहुत सिंपल है। अगर आप इस जगह फोकस करो तो यहाँ पे चार नोड्स हैं इनपुट में और तीन नोड्स हैं इस हिडन लेयर में, तो टोटल जो आपके कनेक्शंस हैं वो हैं फोर क्रॉस थ्री, मतलब कि ट्वेल्व। और यहाँ पे तीन नोड्स हैं तो तीनों के बायसेस, मतलब यहाँ पे आपके पास फिफ्टीन ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं। यहाँ पर दो नोड्स हैं तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कनेक्शंस हो जाएंगे सिक्स प्लस ये दो बायसेस इक्वल टू एट। और यहाँ पे आपके पास, अ, एक नोड है तो ये हो जाएगा टू क्रॉस वन, मतलब दो वेट्स प्लस एक बायस, तो थ्री। तो three plus eight eleven, eleven और fifteen, there are twenty six parameters. तो ये बात तो हमें समझ में आ गई कि टोटल जब ट्रेनिंग होगी तो ट्वेंटी सिक्स वेट्स एंड बायसेस की ट्रेनिंग होगी। ठीक है, अब, अब हमें करना है prediction. सो होगा क्या, एक एक करके एक एक रो को हम इंसर्ट करेंगे ट्रेनिंग के टाइम पे। तो सबसे पहले ये वाला रो उठ के जाएगा। ठीक है, सो यहाँ पे चार कॉलम्स हैं इसलिए यहाँ पे चार इनपुट नोड्स हैं। तो ये सेवन पॉइंट टू यहाँ से घुसेगा, सेवेंटी टू यहाँ से घुसेगा, सिक्सटी नाइन यहाँ से घुसेगा और एट्टी वन यहाँ से घुसेगा। और फिर इस कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर में यहाँ पे वाई हैट आएगा, prediction ऑफ माई मॉडल। ठीक है, एंड ऑब्वियसली आप जब शुरू करोगे तो आपके वेट्स और बायसेस का एक रैंडम वैल्यू से शुरू करोगे। ठीक है, तो अब देखते हैं कि prediction होता कैसे। अब बस याद रखने वाली बात यह है कि जब भी आप किसी परसेप्ट्रॉन से आउटपुट चाहते हो तो this is the formula for it. आप क्या करते हो, जितने भी वेट्स हैं उसको इनपुट से मल्टीप्लाई करते हो, प्लस बायस ऐड करते हो और पूरी चीज़ का सिग्मोइड निकाल लेते हो। ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, लेयर बाय लेयर prediction को कैलकुलेट करेंगे। जैसे सबसे पहले हमारा फोकस रहेगा यहाँ पर। तो देखो मैंने क्या किया है, मैंने एक वेट मैट्रिक्स बनाया है इन वेट्स के लिए, इन वेट्स के लिए, ठीक है। इस मैट्रिक्स को अगर आप देखो तो जो मैंने नोटेशन लास्ट वीडियो में इंट्रोड्यूस किया था उसी को मैंने यहाँ पे लिखा है। सो पहले रो में लिखा है डब्लू वन वन वन, ये वाला वेट, डब्लू वन वन टू ये वाला वेट, डब्लू वन वन थ्री ये वाला वेट, उसके बाद डब्लू वन टू वन ये वाला वेट, डब्लू वन टू टू ये वाला वेट, डब्लू वन टू थ्री ये वाला वेट, और इसी तरीके से आगे भी आप देख सकते हो। सो अगर आप नोटिस करो तो अगर आप रो पे फोकस करोगे तो वो इनपुट से निकलने वाले सारे वेट्स हैं, और अगर आप कॉलम पे फोकस करोगे तो फिर ये यहाँ पे आने वाले सारे वेट्स हैं। इस तरीके से ये मैट्रिक्स डिज़ाइंड है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे इसको मल्टीप्लाई करना है मेरे इनपुट से। मेरा इनपुट क्या है, मेरा इनपुट ये कॉलम मैट्रिक्स है, ठीक है, जहाँ पे मैंने X I one, X I two, X I three और एक्स आई फोर को ले रखा है। अब बस मुझे एक काम करना होगा, वेट मैट्रिक्स को ट्रांसपोज करना पड़ेगा, ठीक है। सो मैंने इसको ट्रांसपोज कर दिया। सो पहले ये फोर क्रॉस थ्री था, ट्रांसपोज होने के बाद थ्री क्रॉस फोर हो गया। इसका शेप है फोर क्रॉस वन, तो सिंस ये और ये सेम है, आपको एक नया मैट्रिक्स मिलेगा थ्री क्रॉस वन, और आपके पास बायस ऑलरेडी है थ्री क्रॉस वन, तो थ्री क्रॉस वन और थ्री क्रॉस वन को जब आप ऐड करोगे तो आपको एक और थ्री क्रॉस वन मैट्रिक्स मिलेगा। तो वही मैंने नीचे कर रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इस वाले मैट्रिक्स को ट्रांसपोज किया और फिर डॉट प्रोडक्ट लिया। You can see this is the output. ये इससे मल्टीप्लाई हुआ, प्लस ये इससे मल्टीप्लाई हुआ, प्लस ये इससे मल्टीप्लाई हुआ, ये इससे मल्टीप्लाई हुआ, और मेरे पास ये चीज़ आ गई। सिमिलरली ये इससे मल्टीप्लाई हुआ, ये इससे, ये इससे, ये इससे, और मेरे पास ये चीज़ आ गई, और सिमिलरली मेरे पास ये चीज़ आ गई। अब ये जो मैट्रिक्स है इसका शेप है थ्री क्रॉस वन, मैंने उसको बायस में ऐड कर दिया और मुझे ये चीज़ मिल गया। और अब बस मुझे क्या करना है, इस पूरी चीज़ का सिग्मॉइड निकाल देना है, और जैसे ही मैंने सिग्मॉइड निकाला मेरे पास ये मैट्रिक्स आ गया O one one, O one two, O one three. अगर आप यहाँ पे फोकस करो तो ये रहा आपका ओ वन वन, ये रहा आपका O two two, sorry O one two, और ये रहा आपका ओ वन थ्री, ठीक है। अब यही इनपुट जाएगा अगले वाले लेयर के लिए। तो वही मैंने क्या किया, मैं आगे बढ़ा और मैंने लेयर टू स्टार्ट किया। लेयर टू में अगर आप नोटिस करो तो इस जगह पे देर आर सिक्स वेट्स, तो मैंने फिर से उसी तरीके से लिखा है W two one one, basically ये वेट, ठीक है। उसके बाद मैंने लिखा है डब्लू टू वन टू, ये वाला वेट। फिर मैंने लिखा है W two, uh, uh, one two, uh, sorry, two one, two one, फिर टू टू, और फिर मैंने लास्ट वाले का लिखा है, ठीक है। तो ये मेरा वेट मैट्रिक्स है इस बार, इसका शेप है थ्री क्रॉस टू, इसको ट्रांसपोज करेंगे टू क्रॉस थ्री हो जाएगा। ये मेरा इनपुट है इस बार, इनपुट थ्री क्रॉस वन है और यहाँ पे टू क्रॉस थ्री है। सिंस ये थ्री और थ्री सेम है तो अब मुझे टू क्रॉस वन का एक मैट्रिक्स मिलेगा। मेरे पास ऑलरेडी बायस है टू क्रॉस वन का, ये वाला और ये वाला। और फिर जब मैंने फिर से डॉट प्रोडक्ट करके ऐड किया तो मुझे ये मिला। आप एक बार कॉपी पेन लेके वेरीफाई कर सकते हो। और अब मुझे क्या करना है, फिर से सिग्मॉइड अप्लाई करना है। और जैसे मैंने सिग्मॉइड अप्लाई किया, ये रहा मेरा दो आउटपुट्स, ये वाला आउटपुट और ये वाला आउटपुट। अब बस लास्ट लेयर बचा। लास्ट लेयर में मेरे पास दो वेट्स हैं, ये रहे मेरे दो आउटपुट्स और ये रहा मेरा सिंगल बायस इस वाले का। और अब बस मुझे क्या करना है, ट्रांसपोज किया, वन क्रॉस टू हो गया, टू क्रॉस वन के साथ किया तो वन क्रॉस वन का एक मैट्रिक्स मिलेगा, उसको मैं वन क्रॉस वन के साथ ऐड करूँगा। ये रहा मेरा वो मैट्रिक्स, इसका मैंने सिग्मॉइड निकाला और ये रहा मेरा ओ थ्री वन भी बोल सकते हो आप इसको, या फिर आप बोल सकते हो Y I hat. And you can see किस तरीके से आपका पूरा का पूरा डेटा फ्लो करके इवेंचुअली एक सिंगल नंबर में कन्वर्ट हो गया, एंड ऑल बिकॉज ऑफ आपने सिंपल मैट्रिसेस का मल्टीप्लिकेशन किया। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इससे भी एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाओ और कॉपी पेन लेकर के उसको वेरीफाई करो। सी एट द एंड हो क्या रहा है, एट द एंड बहुत सिंपल सी चीज़ हो रही है। मैं एक काम करता हूँ, थोड़ी देर के लिए एक नोटेशन हम यूज़ करते हैं कि हम इनपुट जितना भी है उसको कलेक्टिवली हम बोलेंगे ए स्क्वायर ब्रैकेट ज़ीरो, मतलब जीरोथ लेयर का एक्टिवेशन बोल सकते हो। सिमिलरली इस लेयर में जो भी आउटपुट आया था ये, इसको हम कलेक्टिवली बोलेंगे ए वन, फर्स्ट लेयर का एक्टिवेशन। सिमिलरली इस लेयर में जो भी आउटपुट आया था अगले वाले में, इसको हम बोलेंगे ए टू, और फाइनली जो लास्ट आउटपुट आया था इसको हम बोलेंगे ए थ्री या एक्टिवेशन थ्री। सो हो क्या रहा है कि आप ये फॉर्मूला लगा रहे हो, आप सबसे पहले एक्टिवेशन ऑफ लेयर ज़ीरो को ले रहे हो, इस वाले को, और इसको मल्टीप्लाई कर रहे हो वेट ऑफ वन से, इन वेट से जिनका सुपरस्क्रिप्ट वन है, और उसमें आप ऐड कर रहे हो बायस ऑफ लेयर वन, और जब आप इसके ऊपर सिग्मॉइड लगा रहे हो तो आपको मिल जा रहा है ए ऑफ वन।
ठीक है। उसके बाद आप क्या कर रहे हो, आप ए ऑफ वन को ले रहे हो और उसको मल्टीप्लाई कर रहे हो वेट ऑफ टू के साथ, और उसमें भी आप बायस ऑफ टू को ऐड कर रहे हो, और जब आप इसका सिग्मॉइड ले रहे हो तो आपको मिल जा रहा है ए ऑफ टू। फिर आप क्या कर रहे हो, ए ऑफ टू को ले रहे हो और उसको मल्टीप्लाई कर रहे हो वेट ऑफ थ्री के साथ और बायस ऑफ थ्री के साथ ऐड कर दे रहे हो, और जब आप इसका सिग्मॉइड ले रहे हो तो फिर आपको मिल रहा है A of three which is finally your output. In fact ये पूरी तरीके से चेन हो सकता है। कैसे, ये देखो, हम ऐसे लिख सकते हैं, आ, हम ऐसे लिखेंगे सिग्मॉइड ऑफ ए का ज़ीरो, डब्लू का वन प्लस बी का वन। अब ये है मेरा ए का वन। अब मैंने क्या किया, इसमें मल्टीप्लाई कर दिया डब्लू ऑफ, इसमें मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, just one second, W of two से, और मैंने ऐड कर दिया बी ऑफ टू, और फिर मैंने इस पूरी चीज़ का फिर से सिग्मॉइड निकाल दिया। तो अब ये जो पूरी चीज़ है यह है ए ऑफ टू। फिर मैंने क्या किया, इसमें ऐड किया वेट ऑफ थ्री, और फिर मैंने इसमें ऐड किया बायस ऑफ थ्री, और फिर मैंने इस पूरी चीज़ का फिर से सिग्मॉइड निकाल दिया, और ये जो पूरी बड़ी बड़ी सी चीज़ है ये है मेरा ए का थ्री, जो कि मेरा फाइनली आउटपुट है। सो यही हो रहा है, यही मैंने मैट्रिक्स मैथ्स में शुरू में दिखाया, और यही वो कॉम्प्लेक्स एक्सप्रेशन है, ठीक है, जो ये न्यूरल नेटवर्क सॉल्व कर रहा है। अगर आप और ज़्यादा लेयर्स ऐड करते जाओगे यही एक्सप्रेशन और बड़ा होते जाएगा, ठीक है। बट है कुछ नहीं, it's a very organised way of doing mathematics, जिसकी वजह से भले ही ये बहुत कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर है बट सिंप्लीफाई हो जा रहा है। सो, मेरा सजेशन आपको ये रहेगा कि अगर आपको ये समझ में नहीं आया अभी या कोई पॉइंट रह गया, एक बार खुद से अपने कॉपी पेन को उठाओ, एक न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर ड्रॉ करो, इससे छोटे से स्टार्ट कर सकते हो, और खुद से उसका मैट्रिक मैथ लिखो कि prediction हो कैसे रहा है, आपको समझ में आ जाएगा।
So that was the video guys. I hope आपको चीज़ें समझ में आई। बहुत ही ईजी तरीके से मैंने समझाने का ट्राई किया। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको इस टॉपिक को अच्छे से समझना है तो एक बार अपने कॉपी पे अपने पेन को यूज़ करके एक न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर बनाओ और फिर स्क्रैच से उसका prediction कैसे होगा वो बनाने का ट्राई करो। जो प्रैक्टिस आप करोगे ना वो आपको ज़्यादा हेल्प करेगी rather than watching this video. So I hope आपको वीडियो पसंद आया, और अगर पसंद आया तो please do like it, also do subscribe my channel, it motivates me a lot. हम धीरे धीरे Deep Learning कंप्लीट कर लेंगे। तो that's it from my side, let's meet in the next video. Bye.